हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Poonam Singh Recipes में और मैं पूनम आज बच्चों के लिए स्पेशल रूप से ओवरलोडेड सैंडविच चीज़ पराठा की रेसिपी लेकर आ रही हूँ। तो ये बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बहुत अच्छा विकल्प है। आप इन्हें तैयारी करके एक दिन पहले रख दें और जब स्कूल में भेजना हो, बच्चों को टिफ़िन बॉक्स देना हो तो आप ये चीज़ पराठा, मलाई चीज़ पराठा आराम से बना कर दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम फ्रेश मलाई निकाल लेंगे दूध का। दूध को हमें अच्छी तरह से उबाल लेना है और उसे जाली से ढक कर ही छोड़ देना है ताकि इस पर जो मलाई जमे वो अच्छा से जमे। ढक कर एकदम बिल्कुल नहीं रखिएगा, ना तो मलाई उसमें है कि पिघल जाता है, फूल जाता है, अच्छी तरह से नहीं निकल पाता है। तो देखिए, हम दूध उबाल कर केवल जाली से ही ढक दिए थे तो कितना अच्छा मलाई जमा है। और हम ले लेंगे एक प्याज। प्याज को हम पतला पतला बारीक काट लेंगे, स्लाइस नहीं काटना है हमें, चॉप करना है, चौकोर काटना है इसे। तो इसे बिल्कुल बारीक हम देखिए कैसे काट रहे हैं, वैसे ही आप लोग काट लीजिए बारीक इसको। आप चाहें तो चॉप भी कर सकते हैं। चॉप किया हुआ थोड़ा सा मलाई में पानी जैसा पिघल जाता है तो हम चॉप नहीं करते हैं, इसको बारीक काट ही लेते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से शार्प चाकू की सहायता से हम बहुत ही अच्छी तरह से प्याज को काट लिए हैं। आप चाहें तो पहसुल से भी काट सकते हैं। पहसुल आप लोग जानते होंगे, जो पैर से दबाकर जिससे हम काटते हैं। पहले अभी भी गांव में लोग पहसुल की सहायता से, बहुत जगह फांसुल पहसुल बोला जाता है, लोग सब्जी उसी से काटते हैं आसानी से। शहर में चाकू का प्रचलन बहुत बढ़ गया है। तो प्याज कट चुका है, इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। उसी में हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, काली मिर्च पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, और हम इसमें चीज़ को ग्रेट कर देंगे। चीज़ आप अपने हिसाब से ग्रेट कर सकते हैं, कम खाना हो तो कम यूज करें, ज़्यादा खाना हो तो फिर ज़्यादा उसका मिश्रण तैयार करें। जो हम इसका सैंडविच का मिश्रण तैयार कर रहे हैं मलाई और चीज़ का, तो आप इसमें चाहें तो कॉर्न, स्वीट कॉर्न डाल सकते हैं, टमाटर काट कर डाल सकते हैं। तो इसी में हम डाल दिए शिमला मिर्च, दो सैसे हम डाल दिए ऑर्गेनो, दो सैसे डाल दिए हम चिली फ्लेक्स। आप घर में भी बना सकते हैं चिली फ्लेक्स, लेकिन पिज़्ज़ा वगैरह में बहुत सारे सैसे मिलते रहते हैं, तो वो भी मैं स्टोर करके रखती हूँ और सैंडविच में यूज करती हूँ। अब हम डाल दिए इसमें मलाई। मलाई को डालकर अच्छी तरह से हम इसका मिश्रण तैयार कर लेंगे सैंडविच का। खूब अच्छी तरह से मिला लें चारों तरफ से कि चिली फ्लेक्स, ऑर्गेनो और नमक जो है एक साथ मिलकर हो जाए।
तो इसे हम बना लिए फ्रेंड्स, देखिए अच्छी तरह से ये मिल चुका है। अब हम ले लेंगे ब्रेड। आप चाहें तो प्लेन ब्रेड भी ले सकते हैं, ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं, सैंडविच वाला अलग से ब्रेड आता है उसको भी ले ले सकते हैं। तो हमारे यहाँ सबको पसंद है ब्राउन ब्रेड फ्रेंड्स, तो हम ले लिए हैं ब्राउन ब्रेड। और इसका हम चारों तरफ से किनारी काट देंगे, आप चाहें तो छोड़ भी सकते हैं, लेकिन ये हमारा है कि बर्बाद नहीं होगा। इसका हम ब्रेड क्रम्स बनाकर यूज कर लेंगे। जब सब्जी में आपकी ग्रेवी पतली हो जाए तो थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स मिला दीजिए, परफेक्ट ग्रेवी हो जाता है। और हम ले लिए हैं आम और पुदीना की चटपटी चटनी और ये है टोमेटो केचप मीठा के लिए। तो एक एक स्लाइस में हम टोमेटो केचप लगा देंगे अच्छी तरह से कोट करके, क्योंकि बच्चों को तो सॉस बहुत पसंद है, तो हम इसे अच्छी तरह से लगा देंगे। किसी में थोड़ा सा खट्टा मीठा टेस्ट आने के लिए हम खट्टी वाली चटनी भी एक लेयर लगा देंगे दूसरे स्लाइस में। हल्का बच्चों को देना है तो हल्का लगाएं, अपने खाना बड़ों को खाना हो तो थोड़ा चटपटा करना हो तो आप ज़्यादा लगा सकते हैं। मेयोनीज ले लिए हैं, मेयोनीज और चीज़ तो बच्चों के लिए, बच्चों का पसंदीदा चीज़ है, वह ऐसे भी खाते रहते हैं। तो देखिए हम मेयोनीज को भी कोट कर दिए हैं एक स्लाइस में, और सब पर हम थोड़ा-थोड़ा जो मिश्रण तैयार किए हैं वो सब हम फैलाएंगे इस पर। तो फ्रेंड्स आप लोग कैसे बनाते हैं हमको ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इसमें आप गाजर भी ग्रेट करके डाल सकते हैं, गाजर भी अच्छा लगता है। हम शिमला मिर्च केवल डाले हैं और प्याज डाले हैं। तो अब इस पर हम सारे मिश्रण का जो तैयार किए हैं मिश्रण, वो मिश्रण हम फैला देंगे इस पर। आप अपने हिसाब से, आपको ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा मिश्रण डालें और कम है तो कम डालें। बच्चों को तो थोड़ा सा ज़्यादा ही पसंद है, और ये तो एक के जगह दो दो सैंडविच खा लेंगे। ये चीज़ होना चाहिए, मेयोनीज होना चाहिए, बच्चों को बहुत पसंद है। उस पर से केचप, टोमेटो केचप। तो हम देखिए सारा ऐसे ही लेयर करके तीन ब्रेड का हम लेयर बनाए थे, और ऊपर से हम केवल स्लाइस चीज़ का स्लाइस डाल देंगे फ्रेंड्स। तो ये हो जाएगा ओवरलोडेड चीज़ स्लाइस सैंडविच। तो अब इसको हम उसी के ऊपर, चीज़ के लेयर के ऊपर ही इसको डालकर और दबा देंगे। इधर हम तावा गर्म कर लिए हैं, फ्राई पैन। इस पर थोड़ा सा घी डालेंगे और घी डालने के बाद हम इस पर थोड़ा सा बटर डालेंगे, क्योंकि डायरेक्ट बटर डालने से बटर थोड़ा सा जलने लगता है। तो आप रिफाइंड डालें या घी डालें। तो हमें सैंडविच बनाना था तो हमने घी डाल दिया है इस पर, और बटर पिघल रहा है अच्छी तरह से। अब इस पर हम चीज़ का स्लाइस डाल देंगे और गैस के फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल मीडियम पर, क्योंकि धीरे धीरे इसे हमें सेकना है ताकि चीज़ मेल्ट हो सके अंदर अच्छी तरह से।
तेज़ आंच पर करने ये करने से ये जल भी जाएगा नीचे से ब्रेड और चीज़ भी मेल्ट नहीं हो पाएगा। तो हमें बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे सेकना है। ऊपर से भी हम बटर डालकर इसको पलट देंगे। तो देखिए कितना क्रिस्प तैयार हुआ है ये सैंडविच। और सैंडविच सीख चुका है दोनों साइड से फ्रेंड्स। इसको हम पिज़्ज़ा कटर की सहायता से काट देंगे। तो देखिए थोड़ा सा चीज़ ज़्यादा होने से हैवी हो गया है सैंडविच और तैयार हो गया है ये। अब इसे हम करेंगे प्लेटिंग। तो देखिए ओवरलोडेड चीज़ सैंडविच तैयार है। प्लेट पर थोड़ा सा स्लिप कर रहा है तो कोई बात नहीं, इसे मुंह में ही जाना है। और देखिए आपको हम तोड़कर दिखाते हैं कि कितना इसमें चीज़ हमने स्टफ़ किया है। तो देखिए वाह, कितना सारा चीज़ है। बच्चे तो मस्त होकर खाएंगे। और इसे चटनी और केचप के साथ हम डिप करके मज़े से खा सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you for watching.